नमस्कार अब कुछ समय से हिंदुस्तान के किसानों पर सरकार का आकरमन हो रहा है एक तो किसानों को जीब के नीचे कुछला जा रहा है उनका मर्डर किया जा रहा है बीजेपी के हो मिनिस्टर की बात हो रही है उनके पुत्र की बात हो रही है उन पे कोई आक्शन नहीं लिया जा रहा है दूसरी तरफ पूरे देश के किसानों पर systematically एक के बाद एक एक आकरमन हो रहा है पहला पहला आकरमन land acquisition bill को reverse करने का दूसरा ये जो तीन नए कानून लाए है और आज systematically जो किसानों का है उनसे छीना जा रहा है और ये सब के ये चोरी सब के सामने हो रही है इसलिए देश के किसान दिल्ली के बाहर बैठे है कल प्रधान मंत्री जी लखनव में थे मगर प्रधान मंत्री जी लखिमपूर खेरी नहीं जा पाए पोस्मॉटम ठीक से नहीं किया जा रहा है और systematically जो भी कुछ कहे उसको बंद किया जा रहा है आज दो चीफ मिनिस्टर्स के साथ हम लखनव जाने की कोशिश करेंगे लखिमपूर खेरी जाने की कोशिश करेंगे उन परिवानों से मिलने की कोशिश करेंगे बताएए शुक्रिया, विल तव रोन रोन बेंगे साथ भी है उननीड प्रश सन्जिव श। ब्रूण करेंगे प्रश करेंगे I am here to speak on that issue. The manner in which the leader of the Comptroller did. I am not going to get involved in that. If you are interested in asking a question about the farmers, you are welcome to do so. What did you say about the Prime Minister's attitude that he makes something bother about the farmers? He will talk about his… It is a, as I said, it is a systematic attack on the farmers of this country and it is arrogance because the government does not realize or understand the power of the farmers and they are provoking the farmers, they are insulting the farmers, they are killing the farmers. This is a very dangerous and bad idea. Siddharth from ANI. Yes. 144 पाँच लोगों को रोकता है तीन लोग section 144 में जा सकते हैं तो हमने उनको चिठ्ठी लिख दी है ये जो ये जो यूपी में हो रहा है किसानों को मारा जा रहा है मगर इससे पहले हात्रस में भी हुआ था और उनके एक MLA ने भी रेप किया था तो ये systematically ये एक नई तरीके की दाजनेती हो रही है उत्तरप्रदेश में क्रिमिनल्स जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं चाहिए वो बलतकार हो किसानों का खून हो और जो मारते हैं जो रेप करते हैं वो जेल के बाहर होते हैं और जो मरते हैं वो जेल के अंदर जाते हैं तैंक यू सर आशीश फ्रों मतलब हम वहां जाके देखना चाहते हैं समझना चाहते हैं परिवार को सपोर्ट देना चाहते हैं सिर्फ यहां हमें रोका जा रहा है बाकी पार्टियों को जाने दे रहे हैं हमने क्या गलती किया है और जहां तक प्रियंका की बात है ठीक है प्रियंका को बंद किया है मगर ये मामला किसानों का है थैंक यू सर नीरज फ्रॉम टीवी एती देखें ये ये मैं आपको थोड़ा समझा देता हूं जैसे अभी आपने बोला ये राजनेती हो रही है देखें हमारा काम ओपिजिशन का काम प्रेशर बनाने का होता है जब हम प्रेशर बनाते हैं तब वहाँ पे कारवाई होती है हात्रस में हमने प्रेशर बनाया तब जाके कारवाई हुई सरकार चाहती है कि हम इस मुद्दे को उठाए ना प्रेशर ना बनाए कि जिन्होंने murder किया वो भाग के निकल जाए अगर हातरस में हम गए नहीं होते वहाँ पे जिन्होंने बलत कार किया था वो सब स्कॉट फ्री निकल जाते अगर हमने उससे पहले उनके MLA के बारे में नहीं बोला होता हो वो भाग चे निकल जाते तो इसलिए हम दबाव डाल रहे हैं हम दबाव क्यों डाल रहे हैं क्योंकि एक किसानों के साथ गलत काम किया गया है उनको मारा गया है और सच मुझ बताओं तो यह आपका काम है आप लोग तो करते नहीं जो आपकी न्यूज नेशन से मोहित क्योंकि देश का जो ढाचा है इंस्टेटूशनल जो स्ट्रक्चर है उसको BJP, RSS ने काबू कर लिया है और यह सिरफ मीडिया की बात नहीं है आप जानते हो मीडिया को किस प्रकार से कंट्रोल किया जाता है इसी प्रकार से हिंदूस्तान के सब इंस्टिटूशन को कंट्रोल किया गया है सिंपल सा अंसर है तेंक्यू सर अंडी टीवी डिक्टेटर्शिप देखिए यहाँ पे जो डिमोक्रिसी हुआ करती थी आज हिंदूस्तान में डिक्टेटर्शिप है सीधी बत है राजनेता उत्तर प्रदेश में नहीं जा सकते कल से हमें कहा जा रहा है कि भईए आप उत्तर प्रदेश नहीं जा सकते 36 गड़ की चीफ मिनिस्टर जाते है किसानों से मिलने जाते है उनको कहा जाता है सेक्शन 144 ये कहते हैं मैं तो केला हूँ 144 कैसे लागू होगा कोई जवाब नहीं अब dictatorship किस बात की है क्यों dictatorship क्योंकि भयंकर चोरी हो रही है जो small medium businesses है छोटे भी अपारी है उनसे चोरी हो रही है किसान है उनसे चोरी हो रही है और जो आम जनता है उनके जेब में से चोरी हो रही है पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते जाते हैं और जो हिंदुस्तान की आवाज है उसको कुछला जा रहा है सुनील करन से दिए बेसे आउम की कनि ढम से अरेट जार वाह ही षा behाण रह परपट्ड़न and का से ठीवीड़न थो सामझ का मचा क कॉट्टब्य में जार प्सका अजन a limit to this narrative and you will find sooner rather than later there will be an explosion the size of which people are not understanding so what we are trying to do is we are trying to tell the government let the democratic process work this is what the country is about do not interfere with the democratic process because it is a safety valve if you shut the safety valve other types of problems will come right so we are pushing for maintaining the democratic process we are also pushing when I when we go when the chief ministers myself others go to visit this family we are trying to give them confidence that in this country you cannot be run over by a criminal who calls himself the home minister's son and then nothing happens we are not going to allow that that is the message we are trying to give him it is a message of hope right today those families don't have hope today the farmer doesn't have hope that is what we are doing one second so please don't mind one question at a time there are other friends waiting supriya please teacher teacher जाए Priyanka हो, चाए मैं हूँ, जाए हमारे family का कोई भी हो, man handling से हमें कोई फर्क ने पड़ता, कुछ फर्क ने पड़ता, हमारे से आप कुछ भी कर लिजिए, हमें कोई फर्क ने पड़ता, हम किसानों की बात कर रहे हैं, हमें बंद कर दीजिये, manhandle कर दीजिये, मार दीजिये, गार दीजिये, कोई फरक नी पड़ता, हमारी ये training है, सालों पुरानी training है, ये training हमें फ़र्में है, हमारे परिवार देता है, तो उससे कुछ फरक नी पड़ेगा, ये लैंड अक्विजिशिशन बिल का मैंने आप से कहा, कि ये सिस्टमाटिकली किया जा रहा है, लैंड अक्विजिशन, फार्म लोज, ये किसानों का जो है उनसे चीनने का तरीका है, सबसे पहले, मैं वहाँ जाकर बात समझना चाहता हूं, ग्राउंड रियालिटी क्या है, क्योंकि ग्राउंड रियालिटी, सच्मुच में ग्राउंड रियालिटी अभी तक किसी को नहीं मालूँ, ठीक है, तो सबसे पहले हम वह जाकर समझना चाहते हैं, इसलिए हम लखनाउ जाने हैं, रजएत, लास्ट क्वेस्टिन, उमीद क्या है, हम प्रेशर डालेंगे, प्रेशर के बिना तो कुछ नहीं होगा, मगर प्रेशर डालेंगे, कोशिश करेंगे, बट यह देखिए, आप सवाल जो पूछ रहे हैं, यह रिडिक्यूलस सवाल है, क्यूंकि डिमोक्रिसी में ऐसा सवाल उठना ही नहीं चाहिए, कि आप कह रहे हो कि देखो भई, बहीं, वहाँ पे किसी ने, छे लोगों को कुछल दिया, प्रधान मंत्री जी जा रहे हैं, और आप मुझसे पूछ रहे हो, कि जिस वियक्ति के बेटे ने किया, उस पे कारवाई होगी, यह डिक्टेटर्शिप में सवाल पूचा जाता है, डिमोक्रिसी में ऐसा सवाल नहीं पूचा जा सकता, तेंक यू, लास्ट जस वन सेकिन, लास्ट कोस्टिन, उमाई शंकर, नहीं सब को नहीं रोका गया, नहीं सब को नहीं रोका गया, वोजे वियुन सब कल गई, दो पार्टीस कल गई थी, टी-एमसी और भीमार में, देखिए, जैसे मैंने आपको बोला, यह हम, उपोजिशन यूनिटी, बहुत अची चीज़े होनी चाहिए, मगर यह जो प्रेस कॉन्फरेंस है, यह किसानों का प्रेस कॉन्फरेंस है, हम डिस्ट्राइक नहीं करना चाहते है, जिन लोगों को वहां मारा गया है, हम इज़त रखना चाहते हैं, और उनी की बात करना चाहते हैं यहां पर.